अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। हम आज बनाने वाले हैं मोतीचूर पाफेट। तो motichoor parfait बनाने के लिए मैंने ये मोतीचूर के लड्डू लिए हैं। इन ये मैंने रेडीमेड ले लिए हैं। अगर आप इसको बना कर लेना चाहते हैं तो बना लीजिए और फिर ले लीजिए। अगर मैं अभी आपको मोतीचूर के लड्डू बनाने की रेसिपी देती तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। तो ये मैंने दूध ले लिया है, टू एंड हाफ़ कप मैंने दूध लिया है। तो फर्स्ट लेयर हम मोतीचूर की लगाएंगे, सेकंड लेयर हम रबड़ी की लगाएंगे और थर्ड लेयर हम कैरामलाइज नट्स की लगाएंगे। तो सबसे पहले हम रबड़ी को रेडी कर लेते हैं। रबड़ी को रेडी करने के लिए हमें दूध को पकाना होगा। दूध मैंने ढाई कप लिया है। तो उसको उबाल आने के बाद मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है, पाव चम्मच डाल दीजिए। अगर आपको इलायची का फ्लेवर नहीं पसंद है तो स्किप कर दीजिए। और लो फ्लेम पर हम उसको पकाते रहेंगे जब तक दूध हमारा एक कप नहीं हो जाता। अगर आपने चार कप दूध लिया है तो दो कप होने तक पकाना है। मैंने ढाई कप दूध लिया है तो मैं एक कप होने तक पका लूँगी। और उसकी जो मलाई आती जाएगी उसको आपको साइड में लगाना है। इससे क्या होगा कि लच्छेदार और बहुत ही अच्छी हमारी रबड़ी बनकर रेडी होगी। तो ये देखिए, हर पाँच मिनट में इस तरह से मलाई आती रहेगी ऊपर। तो आप उसको साइड में लगाते जाइए और सेंटर में भी थोड़ा आप चम्मच को चला दीजिए, वरना नीचे लगने की वजह से दूध जल भी सकता है। तो जब तक हमारी रबड़ी साइड में पक रही है, उसको पकने के लिए आधा घंटा तो लगेगा ही। तो तब तक हम हमारे कैरेमलाइज नट्स को रेडी कर लेते हैं। ये मैंने वन थर्ड कप शुगर ली है। इसमें वन टीस्पून पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ वन टीस्पून डालेंगे ताकि ये मिक्स हो जाए। और फ्लेम को हमें लो ही रखना है। तो ये देखिए कलर आना शुरू हो चुका है। इस वक्त बिल्कुल भी आपको गैस के पास से हटना नहीं है, इसको स्टर करते रहे कंटिन्यूसली ताकि हर तरफ एक जैसा कलर आ जाए, क्योंकि ये जल्दी जलना शुरू हो जाती है और अगर कैरेमल जल जाएगी तो उसका फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। तो कैरेमल बनकर रेडी है। उसमें नट्स डाल देंगे, जो भी नट्स आपको पसंद है चॉप करके डाल दीजिए। मैंने थोड़ा मोटा-मोटा चॉप किया है। तो इसको मिक्स कर लिया है। ये मैंने बटर पेपर लिया है, उसको ऑयल से ग्रीस करना ना भूले। अगर ऑयल से ग्रीस आप नहीं करोगे तो बटर पेपर में चिपक जाएगी और निकलेगी नहीं आपकी नट्स, जो हमने कैरेमलाइज नट्स बनाई है। तो ये देखिए इसको मैंने रख दिया है। इसको अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे हम।
और ये देखिए थर्टी मिनट्स हो चुके हैं, हमारी रबड़ी बनकर रेडी हो गई है बहुत ही अच्छे तरीके से। ये एक कप में आ गई है, देखा है आपने, कम हो गई है क्वांटिटी में ये अपने। अब जो हमने साइड में मलाई लगा कर रखी थी उसको हमें निकाल कर इसमें ऐड कर देना है। इस तरीके से उसको थोड़ा चम्मच से तोड़ लीजिए और मिक्स कर लीजिए। तो ये देखिए कितनी लच्छेदार हमारी रबड़ी बनने वाली है। और टू टेबल स्पून इसमें शुगर डाल देंगे। शुगर पहले नहीं डालना है, जब रबड़ी आपकी बिल्कुल रेडी हो जाएगी तब डालना। ये देखिए कितने अच्छे लच्छे आए हैं इसमें। इसको आधे से एक घंटे के लिए ठंडा कर लीजिए फ्रिज में। फ्रिज में ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो ये देखिए हमारा कैरेमल भी बिल्कुल ठंडा हो चुका है, इसको निकाल लेंगे। अगर आप निकालना चाहें तो निकाल ले, वरना आप इसको ऐसे भी तोड़ सकते हैं डायरेक्ट। बट मैंने निकाल लिया है इसको प्लेट में। तो ऑयल लगाने से कितनी इजीली निकल गया हमारा नट्स। और ये देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारा कैरेमल नट्स बनकर रेडी हुआ है। तो इसको हम साइड में कर देते हैं अभी। और ये रबड़ी भी ठंडी हो चुकी है। ठंडी होने के बाद आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया रेडी हुई है ये। बिल्कुल मार्केट जैसी बनकर तैयार हुई है, लच्छेदार ठंडी ठंडी रबड़ी। तो हमने सर्विंग ग्लास ले ली है, आप चाहे तो कोई भी बोल ले लीजिए बड़ा, उसमें भी आप सर्व कर सकते हैं इसको। तो सबसे पहले हम motichoor laddoo डाल देंगे, इसकी लेयर लगा देंगे। घर में कोई भी फंक्शन वगैरह होता है तो ज़्यादातर लड्डू ही आते हैं, तो हमसे खाए नहीं जाते, कई बार ऐसे ही रखे हुए होते हैं। तो उसको आप इस तरीके से रीयूज़ भी कर सकते हैं, कुछ नया बना सकते हैं जो कि खाने में मज़ेदार होगा ही और बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से स्पून से दबा लीजिए ताकि वो सेट हो जाए लेयर। अब हमने जो रबड़ी बनाई थी वो रबड़ी हम इसमें डाल देंगे। आपको जितनी पसंद है रबड़ी, ज़्यादा या कम उतनी आप डाल दीजिए। तो मैं टू टू टीस्पून इसमें रबड़ी की लेयर लगा रही हूँ। अब हम नट्स ले लेंगे, कुछ चॉप किए हुए नट्स मैंने लिए हैं, वो डाल देंगे इसमें। अब फिर मोतीचूर की लेयर लगा देंगे हम और सेंटर में थोड़ी जगह छोड़ देंगे और उसमें हम डाल देंगे थोड़ी थोड़ी रबड़ी।
तो इस तरीके से रबड़ी डाल देना है सेंटर में और जो हमने कैरामलाइज नट्स बनाया है उसको सेट कर देना है। सेंटर में सेट करना है तो सेंटर में या साइड में, जैसा आपको अच्छा लगता है, या फिर अगर आपको उसके चंक्स अच्छे लगते हैं तो उसको और छोटे-छोटे पीस में तोड़ के उसके चंक्स भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही माशाल्लाह लुक अच्छा आया है हमारा टेस्टी और मज़ेदार motichoor rabdi parfait with caramelized nuts बनकर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।